क्या पेट्रोल प्राइस को लेके परिशान है। क्या ज़्यादा बाइक यूज करते हैं। क्या बाइक का पारफॉर्मेंस एंड माइलेज दोनों ही आपका कॉंसर्ण है। तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। देखते रहे हैं इस वीडियो को अंतर्क। आप देख रहे हैं साहस बाकट और मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट सवरब। पेट्रोल की जो प्राइस है वो तो हम लोग घटा नहीं सकते। पर अपनी बाइक की माइलेज थोरा सा इंक्रीज कर सकते हैं। थोरा सा मतलब तीन या पांच किलो मीटर तक आपकी जो पाइक है उसका माइलेज इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आप लोग आपका जो पार्क प्लाग है वो चेंज कर ली। तो आज यह वीडियो पार्क प्लाग के बारे में ही होने वाला है। यह एक नॉर्मल स्पार्क प्लाग जो एंजी के तरफ से आता है और यह एक्स ब्लेड में दिया जाता है यह जो टिप देख रहे हैं आप यह कौपर का बना होता है और यह नॉर्मल स्पार्क प्लाग है यह दिया गया था मेरा एक्स ब्लेड में और मैं इसको उतार कर एक वो इरीडियम था और आप लोगों के साथ इरीडियम भी सेयर करें यह वाला इरीडियम स्पार्क प्लाग है इसका जो टीप है वो आप देख रहे हैं यह टीप जो है यह पीन की तरह है यह वाला स्पार्क प्लाग इरीडियम है यह जो टीप है यह टीप इरीडियम की बने हो और यह इसी लिए ही मेहंगा है और इसका जो स्पार्क है वो नॉर्मल स्पार्क प्लाग से बड़ा होता है एक बार दोनों ही स्पार्क प्लाग को देख लेते हैं यह डाइनी तरफ जो स्पार्क प्लाग है वो नॉर्मल कॉपर स्पार्क प्लाग है और बाई तरब जो spark plug है वो Iridium spark plug है और मेरा जो Iridium spark plug है उसका जो यहाँ पर ये जो white portion देख रहे हैं वो तूट कया है इसलिए मुझे ये change करवाना था और आपके लिए video भी बना ना था तो इसलिए मैं चेंज कर रहा हूँ और आपके सामने ये वीडियो लेकर आया हूँ ये देखिए इसका जो स्पार्क प्लाग है वो अंदर से तूट गया है इसलिए इसको चेंज करवाना पड़ रहा है ये ठीक से काम नहीं कर रहा है और नय वाले जो स्पार्क प्लाग है वो भी आप लोगों को दिखा देते हैं ये देखिए ये बाही तरब जो स्पार्क प्लाग है वो नया है और ये पुराना वाला है डाही नी तरब स्पार्क प्लाग चेंज करने का ये ही एक रीजन है तो चेंज करके लगाते हैं ये ठीक से टाइट करना पड़ेगा ये पूरी तरह से टाइट हो चुका है और ये लगा देंगे हो गया इंस्टालेशन पाइक की माइलेज तीन से पांच किलमीटर तक इंक्रीज हो जाएगा आप सोच रहे होंगे कि बाइक में माइलेज तो इंक्रीज होगा आपका जो पार्फर्मेंस है वो क्या घट जाएगा तो ऐसा नहीं है दोस्तों ये माइलेज बढ़ेगा जरूर मगर उसका जो पार्फर्मेंस है उस बाइक का जो पार्फर्मेंस पहले था उससे भी जादा बहतर परफॉर्मेंस देना चालू करते गई है जादा थ्रोटल मिलेगा आपको जादा माईलेज मिलेगा आपको और जादा भगाने का मज़ा तो मैंने पहले भी इरिडियम स्पार्क प्लग यूज किया है तो यह जो साउंड है मेरा जाना पहचाना साउंड है और यह साँंड बहुत अच्छा भी लगता है चेंज करने के बाद इरिडियम स्पार्क प्लग लगाने के बाद आप लोगों का क्या कुछ चेंज आया है वो जरूर कॉमेंट बक्स में बताना और अच्छा लगा तो इस वीडियो को जरूर से लाइक करके जाना जो इस वीडियो को नए देख रहे हैं वो जरूर से सब्सक्राइब करना फीर ऐसी कोई वीडियो में आप के साथ मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्ते